क्या आप जानते हैं जिस तरह से Criminal Case में अक्यूज एंड विक्टिम होते हैं, उसी तरह से Civil Case में भी दो पार्टीज होती हैं और उनका लीगल नाम भी होता है।
Yes, welcome back to this channel Padhaku Log. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Civil Case में जो दो पार्टीज एक दूसरे के अगेंस्ट केस लड़ रही होती हैं कोर्ट में, उनको लीगल लैंग्वेज में किस नाम से बुलाया जाता है। सो, शुरू करते हैं ये वीडियो, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरी प्रीवियस वीडियो में मैंने Criminal Case की पार्टीज को एक्सप्लेन किया है। सो, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी पार्टीज़ के बारे में डिस्कशन किया गया है। आइए शुरू करते हैं। सी, ये एक लड़की है जिसका नाम है सिमरन। अब सिमरन एक जगह काम करती थी, किसके यहाँ पे? इन भाई सब के यहाँ पे, जिनका नाम है राज। सो सिमरन राज के यहाँ पे काम करती थी, लेकिन इसे बहुत टाइम से अपनी सैलरी नहीं मिली थी। तो ऐसे में इसने राज के पास जाके बोला कि सर, मुझे अभी तक अपनी सैलरी नहीं मिली है पिछले बहुत सारे मंथ्स की। राज ने as a result of it बोला कि मैं दूंगा भी नहीं, मतलब साफ इनकार कर दिया कि मैं तुम्हें वो सैलरी दूंगा ही नहीं जो तुम्हारी सैलरी ड्यू थी। तो ऐसे में सिमरन बोलती है कि ठीक है, अगर आप सीधे तरीके से नहीं देंगे तो मुझे कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। This is what a civil matter is. यहाँ पे सिमरन एक सूट फाइल करेगी किसके अगेंस्ट? मिस्टर राज के अगेंस्ट, एंड यहाँ से पूरी प्रोसीडिंग Civil Case की स्टार्ट होंगी। तो आइए जानते हैं सिमरन को हम किस नाम से जानेंगे और राज को हम किस नाम से जानेंगे। सबसे पहली पार्टी का नाम है Plaintiff, एंड इस केस में Plaintiff होंगी हमारी सिमरन जी। क्यों? उसका आंसर ये है कि सिमरन जी जब सिविल कोर्ट जाती हैं तो वहां पे सबमिट करती हैं अपनी एक प्लेंट। देखिए, जैसे क्रिमिनल मैटर्स में कंप्लेंट होती है, उसी तरह से सिविल मैटर में प्लेंट होती है, और प्लेंट से ही आया ये वर्ड Plaintiff. सो एक ऐसा इंसान जो कोर्ट में प्लेंट सबमिट करता है, उस इंसान को हम बोलते हैं Plaintiff. और प्लेंट कौन सबमिट करेगा? ऑब्वियसली जिसके साथ कुछ बुरा हुआ है या जो केस स्टार्ट करना चाहता है। सो Plaintiff वो इंसान होता है जो कोर्ट में सूट फाइल करता है, मतलब दूसरे इंसान पे केस करने वाला इंसान क्या कहलाया जाएगा? Plaintiff कहलाया जाएगा। लेकिन बच्चों याद रखना कि Criminal Case में यही पार्टीज के नाम चेंज हो जाते हैं। सो यू कैन नॉट से कि Criminal Case में जो इंसान कंप्लेंट लेके जाता है उसको तुम Plaintiff के नाम से जानोगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। Civil Case की पार्टीज अलग हैं, Criminal Case की पार्टीज अलग हैं।
अब अगर हम बात करें सेकेंड पार्टी के बारे में, तो सेकेंड पार्टी क्योंकि अपने आप को डिफेंड करेगी उस प्लेंट के अगेंस्ट, तो उससे हम क्या बुलाएंगे? उसे हम बुलाएंगे Defendant. इस सिनेरियो में वो कौन थे? हमारे राज भाई साहब थे। क्योंकि सिमरन ने राज के अगेंस्ट केस लगाया था, सूट फाइल किया था, तो यहाँ पे राज को अब अपने आप को क्या करना पड़ेगा? डिफेंड करना पड़ेगा कोर्ट के सामने। So as a result of which इनका नाम रख दिया गया है, इस पार्टी का नाम रख दिया गया है Defendant. वैसे तो एक्चुअली law में बहुत सारी अलग-अलग टर्म से भी इन लोगों को जाना जाता है, लेकिन जो दो मेन नाम होते हैं वो Plaintiff एंड Defendant ही होते हैं। So plaintiff is that person जो प्लेंट लगाता है और एक केस स्टार्ट करवाता है, सूट फाइल करता है। कौन से नेचर का? सिविल नेचर का। हमेशा याद रखिए, क्रिमिनल नेचर का नहीं, सिविल नेचर का। और Defendant वो इंसान होता है जो अपने आप को डिफेंड करता है उस प्लेंट के अगेंस्ट। सी, ये एक लड़की थी जिसका नाम है सिमरन। अब सिमरन को चाहिए था डिवोर्स। किससे? अपने हस्बैंड राज से। सो सिमरन ने राज को बोला, राज मुझे तो डिवोर्स चाहिए। बट राज डिवोर्स के लिए रेडी नहीं था। उसने बोला, मैं तो डिवोर्स नहीं दूंगा। तो इसका रिप्लाई सिमरन ने कुछ इस तरह से किया कि इसने बोला, ठीक है, आप मुझे म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स नहीं देंगे तो मैं कोर्ट चली जाऊंगी। अब इस वाले केस में, क्योंकि ये डिवोर्स का केस है, तो इस वाले केस में सिमरन को हम बुलाएंगे पिटिशनर के नाम से। यस, यहाँ पे सिमरन को Plaintiff ना बोल के हम बोलेंगे पिटिशनर, क्योंकि ये लगा रही हैं एक पिटिशन कोर्ट में। And on the other side Raj क्योंकि उसका रिस्पॉन्स देने वाले हैं, as a result of which हम इन्हें बोलेंगे Respondent. यस, यहाँ पे पार्टीज के नाम थोड़े से चेंज हो जाते हैं जब डिवोर्स केस की बात आती है या फिर चाइल्ड कस्टडी केसेस की बात आती है। इसमें हम जो भी इंसान सूट फाइल करता है, पिटिशन लगाता है, उसे पिटिशनर बोल देते हैं और सामने वाले इंसान को Respondent बोल देते हैं। अब आपका क्वेश्चन होगा कि अगर यहाँ पे राज तैयार हो जाता डिवोर्स देने के लिए, मतलब एक म्यूचुअल कंसेंट से इनका डिवोर्स हो रहा होता, तो उस टाइम पे भी पार्टीज के नेम चेंज हो जाते। यस, आपने बिल्कुल सही सुना, ऐसे टाइम पे भी पार्टीज के नाम चेंज हो जाते हैं और उस समय पे हम दोनों ही पार्टीज को पिटिशनर बोलते हैं। क्यों? क्योंकि सामने वाला इंसान आपको म्यूचुअली डिवोर्स देने के लिए तैयार हो गया है, तो दोनों मिलके इकट्ठे पिटिशन लगा रहे हैं। So as a result of which दोनों ही पार्टीज को हम पिटिशनर के नाम से जानेंगे।
सी CIVIL CASES में एक पर्टिकुलर चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि जिस जिस तरह से केसेस वैरी करेंगे उस उस तरह से पार्टीज़ के नेम वैरी करेंगे। We try to cover almost all the parties, but अगर इसके अलावा कुछ छूट गई हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है लाइक का बटन दबा दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल स्टफ आपके सामने आने वाला है। विद that, अगर आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा एंड बहुत सारी लीगल इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियोस आपको लॉ प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो उसका फ़ायदा भरपूर उठाइएगा एंड वो सारी वीडियोस ज़रूर देखिएगा। Thank you so much for watching this video.